Hey guys, thank you so very much for coming back. कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे? मेरा नाम है sunil adhikari. चलिए स्टार्ट करेंगे आज के वीडियो को। आज का वीडियो उन सभी बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि bachelor of hospital management course या तो कर रहे हैं या फिर कर लिया है या फिर करना चाहते हैं। तीन कैटेगरी के पर्सन है जो करना चाहते हैं, जो कर रहे हैं, जिन्होंने कर लिया है। आज का वीडियो इन तीनों कैटेगरी के लोगों के लिए, बच्चों के लिए, कैंडिडेट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के वीडियो में बात करेंगे कौन-कौन से कैरियर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। That simply means अगर हम बैचलर ऑफ hospital management, जिसकी फुल फॉर्म ये है और शॉर्ट फॉर्म BHM है, होटल मैनेजमेंट अलग है, हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट अलग है या फिर hospital management अलग है, राइट। तो इन दो तीन चीजों का आपको ध्यान में रखना है। मैं डिफरेंस वाला वीडियो अलग से बना दूंगा, वैसे अलग से होटल लाइन का, हॉस्पिटैलिटी लाइन का अलग से बहुत सारे आपको मेरे वीडियो मिल जाएंगे, आप सर्च कर सकते हैं। नाम लिखिए बाय sunil adhikari, आपको गूगल में, गूगल में नहीं, गूगल में भी कर सकते हैं, यूट्यूब में भी कर सकते हैं, जहां पर भी सर्च करेंगे मेरा वीडियो आपको मिल जाएगा। कैरियर ऑप्शंस की बात करेंगे hospital management के, राइट, कैरियर ऑप्शंस की बात करेंगे। प्लस अगर आप BHM कर लेते हैं तब आगे फ्यूचर में कौन से कोर्सेज आप कर सकते हैं ताकि आपके सैलरी और ज़्यादा इंक्रीज हो पाए, आपकी प्रोफाइल और ज़्यादा स्ट्रांग हो पाए। बात करेंगे थोड़ी कम सिंपल सी लैंग्वेज में, हर बार की तरह एक एक चीज मैं आपको समझाने वाला हूं। So without delaying anything let's start the video, right. सबसे पहले देखिए जॉब प्रोफाइल आपके सामने है, सुंदर सी छोटी सी स्क्रीन पे मैं दिख रहा हूं, आपके सामने एक स्लाइड ओपन है। मैं स्लाइड से सिंपल भाषा में आपको समझाता हूं। सबसे पहली पोजीशन है हॉस्पिटल डीन। डीन होता है प्रिंसिपल वाली पोजीशन में, तो यहां पर हॉस्पिटल डीन मतलब है कि पूरे हॉस्पिटल को कोऑर्डिनेट एडमिनिस्टर करने वाला, राइट। देखिए this is a top level post in hospital administration, generally reserve for medicos. अच्छा, मेडिकोस कौन है? जो पर्सन मेडिकल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, ज्यादातर उन्हीं को ये पोजीशन मिलती है। लेकिन आजकल हॉस्पिटल इतने ज्यादा हो गए हैं कॉर्पोरेट में, प्राइवेट में, कि जरूरी नहीं है कि आप मेडिकल सेक्टर से ही हो तभी ये पोजीशन मिलेगी। नॉन मेडिकल बैकग्राउंड के जो कैंडिडेट हैं उन्हें भी ये पोजीशन मिल सकती है आफ्टर अ रेलेवेंट एक्सपीरियंस। एक सर्टेन एक्सपीरियंस के बाद, 5 से 10 साल के एक्सपीरियंस के बाद आपको ये पोजीशन मिल सकती है। They ensure that the hospital is efficiently run by staff. इनका काम क्या है, वर्क नेचर क्या है, प्रोफाइल क्या है। देखिए ये मेक श्योर करते हैं कि जो हॉस्पिटल है वो एफिशिएंटली रन कर पाए, जो भी स्टाफ है उनको कोऑर्डिनेट में रखना, उन पे नजर रखना, उनसे अच्छे से काम करवाना, including doctor, nurses, paramedic staff, मतलब जितना भी स्टाफ है, डॉक्टर हो गया, नर्सेस हो गई, जितने भी आपके रिसेप्शन एरिया में लोग हैं, बिलिंग काउंटर्स में लोग हैं, सबको एडमिनिस्टर रखना, सबके मतलब जो इनका हेड है ना वो हमारा हॉस्पिटल का डीन होता है। अगर कोई भी बड़ी प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले आप अप्रोच किसको करेंगे, हॉस्पिटल के डीन को अप्रोच करेंगे। अप्रोच इन the sense है कि डायरेक्टली तो नहीं पहुंच पाएंगे, लेकिन जो सबसे मेजर जिसका डिसीजन इंपैक्ट करेगा हॉस्पिटल की वर्किंग को, वो होगा हॉस्पिटल डीन का, राइट। सेकंड जो हमारी बच्चों लोगों प्रोफाइल है वो है हॉस्पिटल सुपरिटेंडेंट। कई जगह डीन से थोड़ा सा नीचे ये सुपरिटेंडेंट होते हैं और इनका सिमिलर वर्क नेचर होता है जो कि एक डीन का होता है। देखिए, another top post in hospital administration and management, especially in the government hospital. Government hospital में ये हॉस्पिटल सुपरिटेंडेंट की जो पोस्ट होती है वो काफी ज्यादा पॉपुलर है। The job role is similar to that of a hospital dean. Dean का जो, जैसे अभी मैंने समझाया, डीन का जो मेन वर्क है कोऑर्डिनेट करना, मेक श्योर करना कि सब अच्छे से वर्क करें, स्टाफ का लुक आफ्टर करना, उनसे अच्छे से काम करवाना, मैनेज करना, ये भी हॉस्पिटल सुपरिटेंडेंट के ही सिमिलर रोल होते हैं। Then you have hospital administrator, right, administrator बोल सकते हैं। एडमिन होता है आ, वो पर्सन जो अलग-अलग एस्पेक्ट को मेजर करता है, अलग-अलग चीजों का आ, ध्यान रखता है, लोगों से बना के रखता है, नेटवर्किंग एबिलिटी बहुत अच्छी होती है, मेक श्योर करता है हॉस्पिटल में किसी चीज की कमी ना पड़े। They generally look after the day to day functioning of the hospital and its service. यहां पर मेन चीज क्या है, day to day, day to J, day to J हो गया है तो डे टू डे जो भी हॉस्पिटल में रिक्वायरमेंट होती है, चाहे वो मेडिकल, मेडिकल कोई भी सप्लीमेंट्स वगैरह हो, मेडिसिन वगैरह हो, स्टाफ की रिक्वायरमेंट हो, कोई स्टाफ नहीं आया है उसका लुक आफ्टर करना हो, तो ये सारी चीजें कौन देखेगा, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर देखेगा। They have to coordinate with the various department, various department के साथ उनको कोऑर्डिनेशन बना के रखना पड़ता है और वेरियस डिपार्टमेंट उनके साथ कोऑर्डिनेशन बना के रखते हैं ताकि उनको भी जरूरत पड़े तो वो उससे कॉन्टेक्ट कर सकें। यस और no, am I making sense, हो रहा है क्लियर? चलिए आगे है। अच्छा, सैलरी आप देखते जाइए, 15 टू 20 लाख, 15 टू 20 लाख दोनों का, डीन का, सुपरिटेंडेंट का 3 से 15 लाख। अच्छा, सीधे 15 लाख मिल जाएगी क्या सर? नहीं, शुरुआत में जब आप इनएक्सपीरियंस होंगे तो आप नॉर्मल हॉस्पिटल में वर्क करेंगे, बहुत बड़ा हॉस्पिटल आपको नहीं मिल पाएगा, या फिर मिल भी गया तो एक लोअर पोजीशन मिलेगी। लेकिन जैसे जैसे आपकी स्किल सेट इंप्रूव होते रहेगी, जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस गेन करते रहेंगे अपने काम से, लोगों को इंप्रेस करते रहेंगे, आपकी सैलरी 3 या 4 लाख से स्टार्ट होकर 10 से 15-20 लाख तक यहां पर जा सकती है, क्योंकि काम की कोई कमी नहीं है हॉस्पिटल्स की, जो बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स हैं उनकी कमी नहीं है इंडिया में, राइट। चलिए, हॉस्पिटल बिलिंग एग्जीक्यूटिव, कहीं पर एडमिशन के लिए जाना है, हॉस्पिटल में ही एडमिट करना है किसी को, अच्छा डिस्चार्ज के लिए बिलिंग वगैरह जो होती है, राइट, किसी डॉक्टर से मिलना है तो आपको पर्चियां कटानी पड़ती है, बोलते हैं ना पर्ची कटानी उन डॉक्टर की, या फिर एक स्लिप कटानी है, या फिर अपॉइंटमेंट लेना है, तो वो सारा जो आ, पेपर वर्क होता है वो करते हैं बिलिंग एग्जीक्यूटिव, राइट। तो ये पोजीशंस के लिए भी आप वर्क कर सकते हैं। The main role of a billing executive is to manage the billing section of a hospital और the health care facility. Somewhere around 3 से 5 लाख रुपए होती है। अगर बड़े हॉस्पिटल्स में वर्क करते हैं तो ये ग्रेजुअली इंक्रीज होते रहती है आपकी Salary structure. Then you have a position called executive assistant. अच्छा, ये क्या काम करते हैं? The executive assistant in a hospital manages the reports, correspondence and other related document. जितना भी डाटा एंट्री वर्क होता है, फीडिंग, बहुत सारी चीजें अपन को, जो क्लाइंट है, जो कस्टमर्स है, जो पेशेंट है, उनका डाटा मेंटेन रखना पड़ता है। अच्छा, ये सारे डाटा को मेंटेन करने का काम होता है एग्जीक्यूटिव का, असिस्टेंट का, कोऑर्डिनेटर्स का। तो ये काम ये लोग करते हैं। कॉन्फ्रेंसेस को अरेंज करना, मीटिंग्स को अरेंज करना, वेरियस टास्क को हैंडल करना, all these are the work nature of a executive assistant. Simple हो रहा है, बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूं मैं, I hope so. अगर ये एट्थ और टेंथ क्लास का बच्चा भी देख रहा होगा तो उसको भी मोटा मोटा आइडिया लग गया होगा कि कौन कौन सी जॉब प्रोफाइल होती है होटल लाइन में, होटल लाइन में नहीं, हॉस्पिटल लाइन में, जहां पर हम अप्लाई कर सकते हैं। ये सारे एक जैसे लगते हैं ना, हॉस्पिटल, हॉस्पिटैलिटी, होटल, राइट, इसलिए थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, राइट। चलिए बच्चों आगे देखते हैं स्कोप क्या है। स्कोप इन द सेंस यहां पर हम क्लियर करेंगे कि BHM hospitality management course करने के बाद कौन से आप पीजी लेवल के कोर्सेज कर सकते हैं। ऐसे कोर्सेज जो कि आपकी सैलरी को बढ़ा सकते हैं, जो कि आपकी रिकॉग्निशन को बढ़ा सकते हैं, आपको अच्छी जगह जॉब मिलने के चांसेस को बढ़ा सकते हैं। क्योंकि देखिए एक यूजी डिग्री हर एक बच्चे के पास होती है। What separate a candidate from a good candidate is a added qualification. Sometimes added qualification is required in order to excel in any job. तो यहां पर क्या है देखिए, जैसे ही आप बीएचएम कंप्लीट कर लेते हैं तो आप कर सकते हैं masters in hospital administration, BHM का बड़ा भाई मास्टर्स इन hospital administration, या फिर आप कर सकते हैं mba in hospital management. तो ये भी आपके पास एक बहुत ही अच्छी रेलेवेंट स्पेशलाइजेशन है, MBA in hospital management. Then you have PG diploma, PG diploma भी आप कर सकते हैं हेल्थ एंड लॉ में, पीजीडीएचएल इसको बोलते हैं, या फिर PG diploma in health care operations and quality management, जिसको हम पीजीडीएचओएम धूम बोलते हैं। पीजी सर्टिफिकेट कर सकते हैं आप क्वालिटी मैनेजमेंट में और एक्रेडिटेशन में, पीजीक्यूएम एएचओ इसका नाम है। सो ये वेरियस वेरियस क्वालिफिकेशन मैं आपको बता रहा हूं जो कि आपको हॉस्पिटल लाइन में बहुत ही ज्यादा हेल्प करेगी अपने कैरियर को आगे बढ़ाने में। पीएचडी कर सकते हैं आप, जी हाँ पीएचडी कर सकते हैं हेल्थ केयर या फिर आप हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन में, अगर आप चाहें तो आप रिसर्च फील्ड में या फिर टीचिंग फील्ड में, स्कूल या कॉलेजेस, स्कूल तो नहीं, आप कॉलेजेस वगैरह यूनिवर्सिटीज वगैरह में टीच कर सकते हैं पीएचडी करने के बाद, राइट। सो बहुत सारे कैरियर ऑप्शंस अवेलेबल हैं अगर आपको टीचिंग फील्ड में जाना है, रिसर्च फील्ड में जाना है, हॉस्पिटल लाइन में ही आगे आपको अपना कैरियर बनाना है तो ये कोर्सेज आप कर सकते हैं।
I hope so बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमने इस छोटे से वीडियो में शेयर करी है। अगर थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो इस वीडियो को एक बार और वापस से अगर आप देख लेंगे तो जितना भी कंफ्यूजन है हॉस्पिटल लाइन से रिलेटेड आप दूर कर पाएंगे। जितनी भी प्रोफाइल मैंने समझाई है, I hope so मैं सरल भाषा में आप तक कन्वे कर पाऊंगा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया, क्योंकि ऐसे वीडियोस बहुत कम है यूट्यूब में जहां पर आपको क्लियर कट सिंपल लैंग्वेज में कैरियर गाइडेंस मिल सके, तो अगर आप मेरी एफर्ट को अप्रिशिएट करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। एक लाइक जरूर करके जाइएगा। वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताना। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। हमारे साथ लंबे समय तक जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye. This is Sunil signing off. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.